बालाघाट से इंदौर जा रही बर्मा ट्रेवल्स की बस गुरुवार की देर रात लगभग साढ़े बारह बजे लावा घोघरी से आठ किलोमीटर आगे मैनी खापा में दुर्घटनाग्रस्त हो गई। तेज रफ्तार बस नाले पर बनी रेलिंग को तोड़ते हुए नाले में जा गिरी और पलट गई। हादसे के बाद यात्रियों में चीख पुकार मच गई। इस हादसे में बस में सवार दो महिलाओं की मौत हो गई तथा 27 अन्य यात्री घायल हो गए। इस पूरी घटना में बालाघाट निवासी एक महिला की मौत हो गई है। वहीं बालाघाट निवासी 10 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं, जिन्हें जिला अस्पताल छिंदवाड़ा में भर्ती कराया गया है। बस के पलटने के बाद कुछ यात्री बस के कांच तोड़कर बाहर निकले तथा पुलिस को इसकी सूचना दी। मौके पर पहुंची एम्बुलेंस से सभी घायलों को छिंदवाड़ा जिला अस्पताल पहुंचाया गया है। मौके पर तत्काल लावा घोघरी पुलिस भी पहुंच गई तथा घायलों को बाहर निकालने का रेस्क्यू किया गया। दो यात्रियों ने मौके पर ही दम तोड़ दिया था, जिसमें नंदनी पति फैजल 22 वर्ष निवासी भोपाल तथा रूपाली पति आशीष ससाटी 36 वर्ष निवासी बालाघाट शामिल है। हादसे के बाद बस चालक मौके से फरार हो गया। पुलिस ने बस चालक के खिलाफ मामला दर्ज किया है। बस यात्रियों के अनुसार बस का चालक बस को तेज रफ्तार में चला रहा था, जिसके कारण यह हादसा घटित हुआ है। बस हादसे में बालाघाट निवासी शैलेंद्र राहंगडाले उनतीस वर्ष, कटंगी ब्रजनाथ हरिसागर बावन वर्ष, तरुण हरिसागर छब्बीस वर्ष, नीना कश्यप चौंतीस वर्ष, सिवान असाटी छः वर्ष, स्वाति असाटी उनचालीस वर्ष, वैशाली असाटी चौंतीस वर्ष, आदित्य असाटी ग्यारह वर्ष, अभिषेक असाटी उनचालीस वर्ष, अथर्व असाटी ढाई वर्ष, यह सभी बालाघाट निवासी इस घटना में घायल हो गए हैं। छिंदवाड़ा जिले के लावा घोघरी थाना प्रभारी राकेश भारती ने बताया कि बस बालाघाट से इंदौर जा रही थी। रात्रि में साढ़े बारह बजे करीब यह हादसा हुआ है। बस एक पुलिया की रेलिंग को तोड़ते हुए नाले में जा गिरी और पलट गई। इस हादसे में दो महिलाओं की मौत हो गई है, जबकि 27 यात्री घायल हुए हैं। सभी घायलों को देर रात छिंदवाड़ा के जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बस तेज रफ्तार में थी, जिसके कारण यह हादसा हुआ है। चालक मौके से फरार हो गया था। पुलिस मामले की जांच कर रही है।